Good morning, सत श्री अकाल, नमस्कार दोस्तों, welcome back to our YouTube channel Perfect Knowledge. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल परफेक्ट नॉलेज पर हार्दिक स्वागत करते हैं। चलिए देखते हैं हमारा जो, अ, सीरीज है basicenglish टू एडवांस, वो सीरीज को कंटिन्यू करते हुए हम जो है RELATIVE PRONOUN को कर रहे थे। In the very last video हमने RELATIVE PRONOUN के हु एंड हुम को देख लिया था कि हम कहाँ पर हु का यूज कर सकते हैं और कहाँ पर हम हुम का यूज कर सकते हैं। उसी वीडियो को, उसी टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए आज हम देखेंगे दोस्तों HOSE एंड विच का यूज। ठीक है ना दोस्तों, जैसा कि आपको पहले भी मैंने बताया था कि हु जो है वो हमारा नॉमिनेटिव केस होता है, हुम जो होता है हमारा ऑब्जेक्टिव केस होता है, और इसी हु और हुम का जो पोजेसिव केस होता है दोस्तों उसको हम बोलते हैं HOSE। यानी कि आपको ये भी मैंने बताया था कि हु एंड हुम का यूज हम जो है ह्यूमन बीइंग के लिए करते हैं, इनका यूज हम जो है थिंग्स के लिए, एनिमल्स के लिए, बेबी या इन्फेंट के लिए नहीं करते। तो वैसे ही HOSE का यूज भी हम ह्यूमन बीइंग के लिए ही करते हैं, यानी कि HOSE भी जो इनका ही पोजेसिव केस है। ठीक है ना, तो HOSE का यूज हम करेंगे किसके लिए, ह्यूमन बीइंग के लिए। लेकिन यहाँ एक और बात याद रखने के लिए, ध्यान रखने के योग्य है दोस्तों कि HOSE जो है वो जब ब्लैंक से पहले पर्सन होगा, ब्लैंक के बाद वहाँ थिंग्स भी हो सकती है, ब्लैंक के बाद वहाँ एनिमल भी हो सकता है, ब्लैंक के बाद वहाँ बे-, बेबी भी हो सकता है, ब्लैंक के बाद वहाँ पे ऑब्जेक्ट भी हो सकता है। तो यानी कि वहाँ पे ब्लैंक के बाद क्या है वो हम नहीं देखेंगे कि ब्लैंक से पहले पर्सन की बात करता है, यानी कि ये भी तो ब्लैंक के पहले पर्सन की बात करता है, ये भी ब्लैंक से पहले पर्सन की बात करता है, और HOSE भी जो है हमारा ब्लैंक से पहले पर्सन की बात करता है। तो जिन भी मेरे दोस्तों ने हु और हुम की वीडियो नहीं देखी है वो जाकर के हमारे यूट्यूब चैनल से हु एंड हुम की वीडियो को देखें, ताकि उसको ये RELATIVE PRONOUN का जो कंसेप्ट है वो बिल्कुल बेसिक्स से समझ आ सके। क्योंकि हम एक छोटी-छोटी बातें, जो बेसिक्स बातें हैं, बहुत ही छोटी-छोटी, जिनके ऊपर बच्चों का ध्यान नहीं जाता है, उन बातों पे फोकस कर रहे हैं और बच्चों को सिखाने के ऊपर फोकस कर रहे हैं कि बच्चों को एक बार आ जाए कंसेप्ट क्या है। ठीक है ना, तो चलिए हम इस चीज़ को ज़्यादा, अ, लंबा नहीं खींचते हैं, शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक RELATIVE PRONOUN। और आज हम RELATIVE PRONOUN में देखेंगे use of HOSE and which. जी हाँ दोस्तों, आज हम जो है वो पढ़ेंगे use of HOSE and which को। चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का topic RELATIVE PRONOUN use of WHOSE and which.
WHOSE, WHOSE की बात करते हैं दोस्तों। WHOSE जो है वो आपको मैंने पहले ही बताया था दोस्तों कि who and whom का यूज हम, who and whom का यूज हम ह्यूमन बीइंग के लिए करते हैं, ह्यूमन के लिए करते हैं, एनिमल के लिए नहीं करते, इन्फेंट के लिए नहीं करते, बेबी के लिए नहीं करते। वैसे ही क्योंकि who जो है वो नॉमिनेटिव केस है, whom जो है ऑब्जेक्टिव केस है, और who का ही पोजेसिव केस जो है वो हमारा WHOSE है, तो यानी कि इसका यूज भी हम दोस्तों किसके लिए करेंगे, ह्यूमन के लिए करेंगे। लेकिन जैसे हमने देखा था कि पैटर्न देखे थे who के और whom के पैटर्न देखे थे, वैसे ही हम इसके पैटर्न देखेंगे, किसके, WHOSE के पैटर्न देखेंगे। WHOSE का फर्स्ट पैटर्न जो है वो एक बार नज़र ले लेते हैं दोस्तों कि पहले क्या हो, पर्सन हो, सबसे फर्स्ट क्या हो, पर्सन हो, प्लस ब्लैंक हो, प्लस क्या हो, फिर से थिंग हो, ठीक है ना, थिंग हो, ठीक है ना, प्लस वर्ब हो, तो हम यूज करेंगे दोस्तों WHOSE का। किसका यूज फिलअप करेंगे, WHOSE का फिलअप करेंगे। दूसरा पैटर्न कहता है क्या है कि पर्सन हो, क्या हो, पर्सन हो, प्लस ब्लैंक हो, प्लस थिंग हो, प्लस थिंग हो, प्लस पर्सन हो और प्लस वर्ब हो, तब भी हम किसका यूज करेंगे दोस्तों, WHOSE का, ठीक है ना। आप एक बार पैटर्न देख लेते हैं, फिर इन्हीं पैटर्न के अकॉर्डिंग हम जो है इनके एग्जांपल्स जो है वो राइट डाउन कर लेंगे और आपको मैं बता दूंगा कि देखो यहाँ पे ये पैटर्न फॉलो हो रहा है, यहाँ पे ये पैटर्न फॉलो हो रहा है। चलिए थर्ड पैटर्न जो है वो देख लेते हैं कि क्या हो, पर्सन हो, person plus blank plus person हो और प्लस फिर से पर्सन हो और प्लस क्या हो, वर्ब हो, तो हम किसका यूज करते हैं दोस्तों, WHOSE का यूज करते हैं। चलिए फटाफट से इसका एक और पैटर्न जो है उसको भी देख लेते हैं दोस्तों। पर्सन हो, क्या हो, पर्सन हो, प्लस ब्लैंक हो, प्लस आप देखिए पर्सन हो प्लस थिंग हो प्लस वर्ब हो, तो हम यूज करते हैं दोस्तों किसका, किसका यूज करेंगे, WHOSE का फिलअप करेंगे। यानी कि person plus blank plus thing plus verb हो तो यूज करेंगे WHOSE का, ठीक है ना। Person plus blank plus thing plus person plus verb हो तो यूज करेंगे WHOSE का, ठीक है ना। Person plus plus, uh, blank plus person plus person plus verb हो तो यूज करेंगे WHOSE का। एंड दोस्तों जब person plus blank plus person plus thing plus verb हो तब भी हम यूज करेंगे WHOSE का, यानी कि HOSE के फिलअप में हम चार पैटर्न को देखेंगे दोस्तों। ये जो चार पैटर्न हैं, ये चारों के चारों पैटर्न जब भी हमको सेंटेंस में देखने को मिल जाएंगे तो हम फिलअप करेंगे HOSE का। किसका फिलअप करेंगे? HOSE का। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया दोस्तों कि who and whom जो है वो ह्यूमन के लिए यूज होते हैं, तो HOSE जो है इनका पोजेसिव केस है, तो ये भी किसके लिए यूज होगा? ह्यूमन के लिए यूज होगा। तो यानी कि यहाँ पे तो हमारा क्या रहेगा? पर्सन ही रहेगा, यहाँ चेंज नहीं होगा। जैसे कि आपका हु में भी यहाँ पर्सन था, हुम में भी यहाँ पर्सन था, और HOSE में भी आपका यहाँ क्या रहेगा? पर्सन रहेगा। लेकिन जैसे आपका हु का यहाँ पे वर्ब आ जाती थी, ठीक है ना, और हुम में आपको जो है पर्सन प्लस वर्ब आ जाती थी, तो वो जो पैटर्न आपने जो है देखा है पिछली वीडियो में, ठीक है ना, वही सेम पैटर्न हम यहाँ रखेंगे। चलिए इनके एग्जाम्पल्स जो है वो राइट डाउन कर लेते हैं, तो इनसे हम सीखेंगे कि कैसे हमको ये पैटर्न जो है इसके पीछे से इसकी जो रूट है पैटर्न का, जो पैटर्न है जो सेंटेंस के अंदर छिपा हुआ होगा उसको निकालेंगे और अपना HOSE जो है वो फिलअप करेंगे, ठीक है ना। चलिए देखते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने कुछ जो है एग्जाम्पल्स को राइट डाउन कर लिया है और इन एग्जाम्पल्स को देख करके हम देखेंगे कि HOSE को हम कैसे फिलअप करेंगे। HOSE जो है वो पोजेसिव केस है हु का, यू नो वेरी वेल, और पोजेसिव केस जो होता है वो हक को दिखाता है, ठीक है ना, कि उसका रिलेशन बताता है। एक पोजेसिवनेस जो होती है आपको पता है ना कि वो उसको हक बताता है कि ये चीज़ मेरी है या मेरा है, है ना, तो उस चीज़ को बताएगा। देखिए आप जब इसको रीड करेंगे तो आप देखेंगे कि द मैन, वह व्यक्ति, शर्ट इज ब्लू, जिसकी शर्ट ब्लू है, इज माय अंकल, वो मेरे अंकल हैं, ठीक है ना। मैंने यहाँ पे बोला कि जिसकी शर्ट जो है वो ब्लू है, यानी कि जो ब्लू शर्ट में है दैट इज माय अंकल ना, और जो रेड में है ब्लैक में है वो नहीं है, यानी कि मेरे अंकल कौन से हैं, मेरा कौन है, मेरा, यानी कि पोजेसिवनेस को बताया है। तो पोजेसिवनेस को बताने वाला जो होता है हमारा HOSE होता है, ठीक है ना। दूसरा ये क्या कर रहा है, जोड़ रहा है, यानी कि क्या कर रहा है, जोड़ रहा है। RELATIVE PRONOUN जो है वो क्या करते हैं दोस्तों, मैंने आपको बताया कि जो RELATIVE PRONOUN होते हैं वो दो सेंटेंसेस को जोड़ने का काम करते हैं, और जोड़ने का काम करने वाले को कंजक्शन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, कंजक्शन भी बोलते हैं। इसलिए, इसलिए जो RELATIVE PRONOUN होते हैं उनको कंजक्टिव प्रोनाउन भी कहा जाता है। यानी कि एक बार फिर से सुन लीजिए दोस्तों, क्योंकि RELATIVE PRONOUN जो होते हैं वो जोड़ने का काम करते हैं, जोड़ने के जोड़ने वाले को बोलते हैं कंजक्शंस, तो इसलिए RELATIVE PRONOUN को कंजक्टिव प्रोनाउन भी कहा जाता है, कंजक्शंस भी कहा जा सकता है, ठीक है ना। चलिए, the man dash shirt is blue in my shirt is blue is my uncle, ठीक है ना। तो द मैन, मैन क्या है दोस्तों, पर्सन, क्या है, पर्सन, प्लस ये आ गया क्या आपका ब्लैंक, प्लस शर्ट क्या होती है दोस्तों, थिंग, थिंग प्लस इज क्या है, वर्ब। फर्स्ट पैटर्न ड्रॉ हो रहा है दोस्तों। In the very first pattern आप देखिए person plus blank plus thing plus verb, क्या आएगा, HOSE। वेरी गुड, आपको सही, यस, HOSE का फिलअप कर देंगे, राइट डाउन हो जाएगा। यानी कि द मैन, देखिए the man dash car you borrowed, ठीक है ना, वो व्यक्ति ठीक है ना, कार यू बोर्ड, जिसकी तुमने कार जो है वो बोरो की है, उधार ली है, इज माय नेबर, ठीक है ना, वो मेरे पड़ोसी हैं, ठीक है। तो किसकी कार? मैन की, यानी कि पोजेसिवनेस बता रहा है ना, पोजेसिवनेस को बता रहा है कि नहीं बता रहा? कार जो है वो इनकी है, यानी कि अधिकार इस मैन का है ना, ठीक है। देखो क्या है, मैन पर्सन प्लस क्या है, ब्लैंक प्लस कार क्या हो गई हमारी, थिंग प्लस यू क्या हो गया, पर्सन प्लस बोर्ड क्या हो गई, वर्ब, यानी कि सेकंड पैटर्न ड्रॉ हो गया दोस्तों। तो सेकंड पैटर्न क्या कहता है? अरे सेकंड पैटर्न भी तो ये कहता है ना, person plus blank plus thing plus person plus verb हो तो हम क्या फिलअप कर देंगे, HOSE का फिलअप कर देंगे। किसका फिलअप कर देंगे दोस्तों? HOSE का फिलअप कर देंगे। फिर से देख लीजिए third one, person plus blank plus person plus person plus verb, यानी कि person plus blank plus person plus person plus verb. Third pattern draw हो रहा है दोस्तों। और थर्ड पैटर्न भी क्या कहता है कि जब person plus blank plus person plus person plus verb हो तो वहां हम यूज करते हैं, वहां हम फिलअप करते हैं HOSE का। किसका फिलअप करते हैं? HOSE का फिलअप करते हैं। और दोस्तों आपको पता ही है कि जो भी RELATIVE PRONOUN होता है, जो भी RELATIVE PRONOUN होता है वो अपने एंटीसीडेंट की विशेषता, अपने एंटीसीडेंट के साथ संबंध रखता है। तो यानी कि एंटीसीडेंट क्या है? The man, यानी कि ये HOSE जो है किसकी बात करेगा? मैन की बात करेगा। ये HOSE जो है किसकी बात करेगा? मैन की बात करेगा। ये HOSE जो है किसकी बात करेगा? मैन की बात करेगा। यानी कि कहने का मतलब क्या है, क्योंकि मैंने आपको बताया था HOSE जो है वो हु का पोजेसिव केस है, हु और हुम जो है वो ह्यूमन की बात करते हैं, तो HOSE भी किसकी बात करेगा? ह्यूमन की बात करेगा। द बॉय क्या है दोस्तों? Person plus blank plus father क्या है हमारा? पर्सन प्लस इज क्या है? वर्ब। फोर्थ पैटर्न हमारा ड्रॉ हो गया है दोस्तों कि person plus blank plus person plus verb, यानी कि जो फोर्थ है ये आप देखेंगे कि आप कहेंगे कि इसमें तो होम भी यूज कर सकते हैं, लेकिन देखिए एक बार इस सेंटेंस को रीड कर करके देखिए आप, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन आपको हो सकता है, क्योंकि यही पैटर्न हमने होम में भी यूज किया है, ठीक है ना, और यही पैटर्न जो है HOSE में भी आया है। तो आपको पता है कि जो अपना RELATIVE PRONOUN होता है वो अपने एंटीसीडेंट के साथ में संबंध को बताता है। तो द बॉय, ठीक है ना, the boy father is a doctor is my friend, यानी कि द बॉय यानी कि वो लड़का, ठीक है ना, जिसके पिता क्या है, डॉक्टर है, वह मेरा मित्र है। तो वह मेरा मित्र है ना, यानी कि वो जो है वहां पे मेरी बात कर रहा है, पोजेसिवनेस की बात कर रहा है। तो पोजेसिवनेस की बात करेंगे तो हम यहाँ पे फिलअप क्या करेंगे, HOSE का फिलअप करेंगे दोस्तों। ये हमारा फोर्थ पैटर्न जो है वो ड्रॉ हो गया, ठीक है ना। तो जब बॉय यानी कि person plus blank plus person plus verb हो, लेकिन उसका जो सेंस है, उसका सेंस अगर पोजेसिव शो कर रहा है, अगर पोजेसिव शो कर रहा है तो वहां हम फिलअप कर देंगे HOSE का, क्योंकि HOSE जो है वो पोजेसिवनेस को बताता है, ठीक है ना दोस्तों। तो ये तो हमने देखा HOSE का यूज। अब हम देखते हैं यूज ऑफ विच, चलिए दोस्तों देखते हैं यूज ऑफ विच को। यूज ऑफ विच यानी कि हम जब विच का यूज करेंगे तो कहाँ हम विच का यूज करेंगे। RELATIVE pronoun की बात करते हैं और विच की बात करते हैं, तो विच का यूज हम कहाँ करेंगे? विच का यूज हम वहां करेंगे, इसके लिए भी हम एक पैटर्न ड्रॉ कर लेते हैं दोस्तों। विच का यूज हम वहां करते हैं जहां पर नॉन लिविंग थिंग्स की बात हो। किसकी बात हो? Non living things, non living things की बात हो। सेकंड, सेकंड एनिमल्स की बात हो। किसकी बात हो? एनिमल की बात हो। नॉन लिविंग थिंग और एनिमल। याद कीजिए दोस्तों, जब हमने हु, हुम और HOSE किया था तो हमने बात की थी ह्यूमन बीइंग की, यानी कि हु जो है वो ह्यूमन बीइंग के बारे में बात करता है, हुम जो है वो भी ह्यूमन बीइंग के बारे में बात करता है, और HOSE जो है वो भी ह्यूमन बीइंग के बारे में बात करता है। तो ह्यूमन तो हमने कवर कर लिया, लेकिन ह्यूमन के अलावा भी तो चीज़ें हैं। ह्यूमन के अलावा एनिमल्स हैं, ह्यूमन के अलावा थिंग्स हैं, ऑब्जेक्ट्स हैं जो नॉन लिविंग्स हैं, ठीक है ना। यानी कि मैं कहता हूं कि ये मोबाइल, ये मार्कर, ये इनकी अगर मैं बात करूं तो यानी कि उनका तो यूज नहीं कर सकते क्योंकि ये तो ह्यूमन नहीं है ना। तो यानी कि इसके लिए हमको किसकी नीड पड़ेगी? विच की नीड पड़ेगी। यानी कि नॉन लिविंग थिंग्स और एनिमल्स की जब हम बात करेंगे तो हम बात करेंगे किसकी? विच की। यूज किसका करेंगे? विच का यूज करेंगे। देखिए ये नॉन लिविंग थिंग्स और एनिमल्स जो हैं, जैसे हमने कहा था कि पर्सन का बात कर रहे हैं, तो यहां पे हम बात करेंगे non living things, non living thing या फिर एनिमल प्लस ब्लैंक, यानी कि ब्लैंक से पहले होना चाहिए non living things and animal. जैसे कि हमने पर्सन की बात की थी ना, तो ब्लैंक से पहले हो नॉन लिविंग थिंग्स और एनिमल प्लस ब्लैंक प्लस या तो NOUN हो, ठीक है, NOUN प्लस वर्ब हो, या फिर हम कहें कि non living things, non living things या animal plus blank plus verb हो, ठीक है ना। ये जो पैटर्न अगर हमारे ड्रॉ हो, यानी कि दो पैटर्न, तीसरा भी बन सकता है, कहीं कहीं आपको जो है रेयर ही देखने को मिलता है, लेकिन बन सकता है। Non living things plus animal plus, ठीक है ना, ये प्लस, हाँ, प्लस प्रीपोजिशन प्लस ब्लैंक, ठीक है ना। Non living things plus animal, यानी सॉरी एनिमल प्लस नहीं आएगा, नॉन लिविंग थिंग्स या फिर animal plus preposition plus blank plus जो है आपका NOUN वर्ब या वर्ब हो, ठीक है ना। तो यानी कि ये तीन पैटर्न अगर आपको देखने को मिल जाए, ये तीन पैटर्न अगर आपको देखने को मिल जाए, first one non living things या एनिमल हो प्लस ब्लैंक हो प्लस NOUN हो प्लस वर्ब हो, ठीक है ना। नॉन लिविंग थिंग्स, ठीक है, या एनिमल में इनमें से कुछ हो प्लस ब्लैंक प्लस वर्ब हो, तब भी हम विच का यूज करेंगे। नॉन लिविंग थिंग्स या एनिमल प्लस प्रेपोजिशन हो, यानी कि इनके साथ में क्या यूज हो जाए, प्रेपोजिशन यूज आए, उसके बाद ब्लैंक हो, तब भी हम यूज करेंगे विच का। चलिए इन पैटर्न्स के एग्जाम्पल्स को लिख लेते हैं और समझते हैं कि कैसे फिलअप करेंगे। देखिए दोस्तों, कुछ एग्जाम्पल्स जो है मैंने यहाँ पे लिख लिए हैं, ठीक है ना। देखते हैं इनमें हमारा जो है कौन-कौन से पैटर्न जो है वो फॉलो हो रहे हैं। यूज ऑफ विच आपको पता है नॉन लिविंग थिंग्स और एनिमल्स के लिए यूज होता है और उसके पैटर्न जो है हमने देख लिए हैं। देखते हैं कि देखिए कि कहता है कि सम थिंग्स, यानी कि किसकी बात कर रहा है, थिंग्स की बात कर रहा है, यानी कि थिंग्स, ठीक है ना, प्लस ब्लैंक प्लस क्या आ गया, वर्ब आ गया। क्या फिलअप करना है दोस्तों, विच का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे, विच का यूज करेंगे। यहां देख लेते हैं क्या है, थिंग्स है, बुक क्या है, कोई वस्तु है ना, प्लस ब्लैंक प्लस मोहन क्या आ गया हमारा, पर्सन, प्लस गैव क्या आ गई, वर्ब। हम किसका यूज करेंगे, सेकंड जो है हमारा, यानी कि फर्स्ट पैटर्न सेकंड पैटर्न, दो पैटर्न फॉलो कर दिए। तीसरे पैटर्न में हमने बात की थी कि यहाँ पे एनिमल थिंग्स कुछ हो प्लस क्या हो, प्रेपोजिशन हो, उस पैटर्न को फॉलो किया। देखो the post non living things है ना, पोस्ट नॉन लिविंग थिंग्स, ठीक है ना, non living things plus four क्या है, प्रीपोजिशन, प्लस ब्लैंक प्लस क्या आ गया हमारा, पर्सन प्लस वॉज वर्ब। तो हम किसका यूज करेंगे दोस्तों, विच का यूज करेंगे। सेम टू सेम यहां देखते हैं, I don't like the house in, the house क्या है, नॉन लिविंग थिंग्स, इन क्या है, प्रेपोजिशन। तो हमने देखा कि भाई थिंग्स प्लस प्रेपोजिशन हो तो हम यूज करेंगे किसका, विच का यूज करेंगे दोस्तों। तो ये तो हमारी थी आज की वीडियो जिसमें हमने देखा use of whose and which. लेकिन मैं आपको एक छोटी सी बात और ऐड करना चाहता हूं दोस्तों कि जैसे मैंने आपको कल वाली वीडियो में बताया था कि RELATIVE PRONOUN जो है वो टू टाइप्स के होते हैं। First one is sorry restrictive types और सेकंड वन इज कंटिन्यूटिव, ठीक है ना। तो कंटिन्यूटिव में आपका विच एंड हु को शामिल किया जाता है। यानी कि मैंने आपको बताया था कि जब, जब कभी आप देखें कि इस प्रकार के RELATIVE PRONOUN के जो है आपको फिलअप दिए गए हों और उस फिलअप में आपको कोमा दिया गया हो, यानी कि इस पूरे सेंटेंस में यानी कि यानी कि यहाँ दिखाया गया कि कोमा है, तो कोमा जब दिखाया गया हो और कोमा लगा गया हो उस सेंटेंस में, तो कोमा जो है ये बोलता है, ये कहता है कि ये जो RELATIVE PRONOUN है वो किस प्रकार का होगा, कंटिन्यूटिव प्रकार का RELATIVE PRONOUN होगा। और कंटिन्यूटिव प्रकार के RELATIVE PRONOUN में सिर्फ दो फिलअप हो सकते हैं दोस्तों, एक तो विच का और एक हु का। यानी कि जो कंटिन्यूटिव प्रकार के जो RELATIVE PRONOUN होते हैं वो दो होते हैं, एक हु एंड एक विच। तो यानी कि यहाँ भी आप जो है इस चीज़ों को डिडक्ट कर कर भी जो है आप अपना फिलअप जो है वो कर सकते हैं कि विच एंड हु के अलावा और तो कुछ उसमें आएगा नहीं, तो वहाँ पे ऑप्शन आपको दिखेंगे, तो ऑप्शन देख करके भी आप जो है उस चीज़ को डिलीट या, अ, उसको डिडक्ट करके भी राइट आंसर कर सकते हैं। सेंस में जाएं तो सेंस आपको कहता है कि जब नॉन लिविंग थिंग्स की बात हो, जब एनिमल की बात हो, तब हम विच का यूज करते हैं। जब पर्सन की बात हो तो वहां हम तीन चीजों का यूज करते हैं, हु, हुम एंड HOSE का। हु का यूज हम तब करेंगे जब हमको सब्जेक्ट के स्थान पे रखना हो। हुम का जब हम यूज करेंगे जब हमारे पास में सब्जेक्ट हो ऑलरेडी और हमको सब्जेक्ट नहीं चाहिए तो हुम का यूज करते हैं। और जब हम किसी चीज़ की पोजेसिवनेस को बताएंगे ह्यूमन बीइंग के मामले में तो हम वहाँ पे HOSE का यूज करेंगे। और जब हम नॉन लिविंग थिंग्स एनिमल्स की बात करेंगे तो हम जो है विच का यूज करेंगे। तो इसी चीज़ को आगे लेकर के हम चलेंगे और आप सभी का सहयोग हम चाहेंगे। और इसी सहयोग की कामना रखते हुए मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक करेंगे, कमेंट में बताएंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत। बने रहिए परफेक्ट Knowledge यूट्यूब चैनल से। जय हिंद।